हेलो फ्रेंड्स में सहली चाइनल में आपका स्वागत है आज मैं आपको पांच मिनट में बनने वाली आलू गोभी मटर की सबजी बना के दिखाती हूं इसमें ज्यादा टाइम नहीं लगेगा और कच्छा मसले वाली सबजी मैं आपको बना के दिखाती हूं इसके लिए मैं मैंने सारे सब्जी को काट के पहले से रख लिया है गोवी अलू मतर सारे सब्जी को काट के दो के फ्रेज करके रख लिया है अब इस बरतन में यह गोवी डाल जेती हूँ आलो भी डालोंगी मतर भी डालोंगी एक गाजर है यह भी डालोंगी आप अपने पसंद से सिर्फ आलो में भी बना सकते हैं और सिर्फ आलो और गोवी भी बना सकते हैं यह कुटा हुआ अधरक और लासुन है सब्जी का नुसार मसाला डालिए जितना आपका सब्जी है एक चमच हल्दी पाउडर एक चमच मिर्चा पाउडर अपने स्वाद नुसार डालिए एक चमच धनिया पाउडर थोड़ा गरम मसाला और यह मैंने दो टमाटर लिया है यह भी इसमें डाल दूँगे श्वाद अनुशार नमक अब मैं आपको बताती हूँ इसका बनाने का तरीका कराही गरम होने रखती हूँ और इस सबजी में इस सबजी में ठोड़ा कच्चा सरसो का तेल भी डालूँगे और इसे अच्छा तरह से मिला लूँगे सबको कराही गरम हो चुका है अब इसमें थोड़ा तेल डाल देती हूँ इस सब्जी बहुत ही टेस्टी बनेगा इसका स्वाथ जानने के लिए आप एक बड़ जरूर इसे बनाएंगे बहुत जल्दी बन जाता है यदि ये मेरा वीडियो बनाया हुआ रेसिपी का वीडियो आपको अच्छा लग रहा होगा तो मेरे चाइनल को जरूर से जरूर सब तो मैं डेस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगी वहाँ जाके देख लीजिए अगा तेल गर्म हो चुका है इसमें छोटा चम्मस से चम्मस जीरा डा दूंगी एक तो देश पत्ता और एक कटा हुआ प्याज को थोड़ा बूलना है तो मैं इसमें यह सब्जी को डाल दूंगी और इसमें एक कटोड़ी पानी डाल दूंगी अब इसे धकम से पैक कर दूंगी और इसे मदी माज पे पकने दूंगे और इसे मदी माज पे पकने दूंगे इसमें जो मैंने तेल डाला था सारा तेल आ गया है उपर आप सब्जी को चेक कर लीजिए आपका सब्जी जिस साइज का कटा होगा उतना टाइम लेगा पकने में आलू थोड़ा बरा बरा है थोड़ा सा और दो मिनट पका लेती हूं आपका सब्जी बनके तयार हो जाएगा बहुत ही ज्यादा टेस्टी सब्जी इसे एक बार जरूर ट्राइब करेंगे दो मिनट और पका के मैं आपको दिखाती हूं इस सब्जी को जब भी बनाए तो बीच में बार बार ना खोले इसका भाप अंदर ही रहने दे तो ही ज्यादा टेस्टी होगा बीच बीच में बार बार ना खोले एक बार खोले कि हाँ अब अब अन्जाद आ जाए कि मेरा कि अब nothing ज़ोद के रेड़ी है कि याज टनैकि दाल दीजिए कि कमें कि के टिस्टी सब्सक्राइब करेंगे क्या है आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो मेरेश चैनल को जरूर सी जरूर सब्सक्राइब करेंगे लाइक करेंगे कामेट करेंगे और मेरा वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद मिलती हूँ अगले वीडियो में थैंक यू